स्वागत है स्टूडेंट्स। क्वेश्चन यहाँ पे कह रहा है कि certain amount of heat is given to 100 gram of copper to increase its temperature by 21 degree centigrade. If the same amount of heat is given to 50 gram of water then rise in temperature is. देखो हम लोग जानते हैं कि water का स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी काफ़ी ज़्यादा होता है, जो कि यहाँ गिवन भी है 4200 जूल पर केजी पर केल्विन, लेकिन copper का स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी यहाँ पे 400 जूल पर केजी पर केल्विन है। मतलब अगर हमारे पास एक केजी copper है और हम चाहते हैं कि उसका टेम्परेचर को वन केल्विन से इंक्रीज करें तो 400 जूल का एनर्जी देना पड़ेगा। लेकिन अगर वही हमारे पास एक केजी पानी है और हम चाहते हैं कि उसका टेम्परेचर एक केल्विन से बढ़ा दें तो 4200 जूल का एनर्जी देना पड़ेगा। ठीक है, ये मतलब होता है स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी का। तो चलो Q equal to M S delta theta, ये फॉर्मूला हम यहाँ लगाने वाले हैं। फॉर copper मास यहाँ पे कितना दिया हुआ है 100 ग्राम, जिसको लिख देंगे 0.1 के जी। एस का वैल्यू दिया हुआ है 400 जूल पर केजी पर केल्विन, और चेंज इन टेम्परेचर यहाँ पे 4 डिग्री सेंटीग्रेड है, जिसको आप 4 केल्विन भी लिख सकते हो। ठीक है, चेंज इन टेम्परेचर में कोई दिक्कत नहीं है, डिग्री में हो या केल्विन में हो चलेगा। तो यहाँ से आपका जो Q आएगा एम एस डेल्टा टी, तो ये आ जाएगा फोर्टी इंटू फोर एक सौ साठ, ठीक है। और यहाँ पर जो सॉरी ये चार केल्विन नहीं है, इक्कीस डिग्री सेंटीग्रेड, वो तो इक्कीस है ना, ये मेरे दिमाग में ये आ गया था। तो यहाँ पर तुम्हारा जो आएगा वो आ जाएगा 21 डिग्री सेंटीग्रेड कह लो या 21 केल्विन कह लो, ठीक है। तो यहाँ पे रख दो 21, तो four into one, four into two eight, आठ सौ चालीस joule. This is the heat required by copper, 100 gram of copper to raise the temperature by 21 degree centigrade. अब इसी हीट को देना है 50 ग्राम ऑफ water को और बताना है कि उसका कितना टेम्परेचर चेंज होगा। तो फॉर water, water के लिए मास है 50 ग्राम, मतलब 0.05 के जी, और चेंज इन टेम्परेचर हमको पता नहीं है, निकालना है, और हीट गिवन है 840 जूल।
और एस का वैल्यू दिया हुआ है चार हज़ार दो सौ जूल पर केजी पर केल्विन। अब इसको पुट करो तो Q equal to M S delta theta, तो डेल्टा थीटा क्या आ जाएगा, Q by M S. Q का वैल्यू हो जाएगा point zero five upon M का वैल्यू कितना है यहाँ पे, एक मिनट, Q का वैल्यू 840 है, M का वैल्यू है 50 ग्राम, मतलब पाँच इंटू दस का पावर माइनस दो के जी, और ये है चार हज़ार दो सौ। तो ये दो जीरो इससे कैंसिल हो जाएगा, तो ये आ जाएगा आठ सौ चालीस बाई पाँच इंटू बयालीस। अब ये देखो, यहाँ से इसको अगर हम दो से काटते हैं तो टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, मतलब कि ये बीस हो जाएगा। बयालीस इंटू दो चौरासी होता है, तो ये पाँच से कितना बार में कटेगा, चार बार में, मतलब चार डिग्री सेंटीग्रेड यहाँ पर water के टेम्परेचर में चेंज देखने को मिलेगा अगर वही हीट हम water को प्रोवाइड करते हैं। तो I hope ये क्वेश्चन तुम समझ पाए होगे। Thank you.